हम बायर की एंट्री सीख लेते हैं पहले। आपको समझना होगा जर्नल एंट्री कैसे बनता है, और जर्नल एंट्री तो आप इतने समय से करते आए हो ना जिसकी कोई हद नहीं है। जब मैं ग्यारहवीं क्लास में पढ़ता था तो बच्चे कहते थे कि भाई जर्नल एंट्री आनी बहुत जरूरी है, लेकिन ग्यारहवीं क्लास में मुझे नहीं महसूस हुआ कि जर्नल एंट्री वाकई में आनी जरूरी है। मतलब बिना जर्नल एंट्री के भी बच्चे पास हो जा रहे थे। क्यों? क्योंकि वहां पे बहुत सारे चैप्टर बिना जर्नल एंट्री वाले भी हैं। लेकिन जैसे आगे आगे बढ़ोगे तो आपको एक्चुअल पता चलेगा कि जर्नल एंट्री के बाद लेजर बनेगा, लेजर के बाद ट्रायल बैलेंस बनेगा, ट्रायल बैलेंस के बाद बैलेंस शीट बनेगा, और बैलेंस शीट के बाद भी बहुत सारी बातें हो जाती है। अब हम जो काम कर रहे हैं वो बैलेंस शीट बनने के बाद की सारी कहानी कर रहे हैं। तो जर्नल एंट्री बहुत इंपॉर्टेंट है और इसको सीखना भी बहुत आसान है, लेकिन आपको कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए। चलिए कॉन्सेप्ट को एक बार बिल्डअप करते हैं, क्या-क्या हो सकता है। साहब ये है हमारा एक कंपनी, ये है एक कंपनी। मैं अपने ही एग्जांपल लूंगा, आप फटाफट बताइएगा। ये सर बायर कंपनी, ये सर सेलर कंपनी। अब सीधी सी बात है, हम बायर कंपनी की बात करेंगे, books of buyer. Books of buyer मतलब ये जब इस कंपनी को खरीदेगा तो ट्रांजैक्शन तो हुआ ही है, और अकाउंट कहता है ट्रांजैक्शन हुआ तो जर्नल होगा। अब जब ये कंपनी खरीदेगा इसको तो सबसे पहला काम इस कंपनी ने क्या करना है, जब ये कंपनी इस कंपनी को खरीदेगा तो इस कंपनी का पहला काम, भाई तेरी वैल्यूएशन क्या है ये बता दे, और इसका बिजनेस क्या है हमारा, ठीक है। तो हम पहली जो एंट्री करेंगे, मैं थोड़ा सा एक बार हिंट दे देता हूं फिर बाकी आपसे पूछूंगा। फर्स्ट एंट्री जो करेंगे हम क्या करेंगे, क्योंकि मैं इसके बिजनेस को खरीद रहा हूं तो मेरे लिए अब एसेट्स बनेगा ना ये, तो मैं एंट्री करूंगा बिजनेस परचेज अकाउंट डेबिट। मैं यहां पे एस जो सेलर कंपनी लिमिटेड भी कर सकता हूं, और टू मुझे इसे पैसे देने हैं तो इसको पता है क्या क्या बोला जाएगा, इसको बोला जाएगा वेंडर, और वेंडर को पैसा मैं नहीं दूंगा, मेरा अकाउंटेंट देगा, मेरा एडवोकेट देगा, मेरा चार्टेड अकाउंटेंट देगा। तो जो इस कंपनी को, क्योंकि इससे डील कौन करेगा, इसका जो इस कंपनी को जो बंद कर रहा होगा, जो इस कंपनी को बंद कर रहा होगा वो एक चार्टेड अकाउंटेंट होगा या एक वकील होगा, कोई भी हो सकता है। तो ऐसे सिचुएशन में जो इसको बंद करेगा ना, जो पर्सन बंद करेगा उसको बोलते हैं लिक्विडेटर। उसको क्या बोलेंगे, लिक्विडेटर।
लिक्विडेटर, ठीक है ना। यानी जो इस कंपनी को बंद कर रहा होगा व्यक्ति वो होगा लिक्विडेटर, ठीक है ना। तो अब हम बोलेंगे भाई पैसे किसको देने हैं, इसका मालिक कहेगा भाई मेरे को नहीं पता किसको देना है, तू तो मेरे किससे बात कर ले, लिक्विडेटर से। तो यानी मैंने बिजनेस तो खरीदा लेकिन मुझे पैसे देने हैं। अब मालिक को पैसा लेगा क्या, अभी बोलेगा मालिक मुझे समझ में नहीं आता, जो बंद कर रहा है वो ज्यादा नॉलेज जानकार है। तो बोला भैया मुझसे नहीं तू उससे बात कर। तो मैंने एक एंट्री कर लिया, purchase business purchase account debit मेरे लिए एसेट्स है, और भैया तेरे को पैसे देने हैं तू तो लेगा नहीं, तो मैं कर दूँगा to liquidator account, to liquidator account account. तो ये एंट्री क्या हो गया, इस एंट्री का मतलब क्या हुआ कि भाई साहब इस एंट्री का मतलब होगा कि कंपनी को कितना पैसा देना वो ड्यू, यानी liquidator amount, liquidator amount due, liquidator का पैसा ड्यू कर दिया। और पहले ना ऑनर्स का जो सेकंड सेमेस्टर हुआ करता था पहले, अब तो नए भी आ गए, तो उसके अंदर तो एक चैप्टर ही था लिक्विडेशन का, लिक्विडेटर वाला पूरा चैप्टर ही था उसमें। तो पहले पहली एंट्री समझिए, एंट्री को समझना है आपको, अगर आप रटोगे कि ऐसे ऐसे होगा तो एग्जाम में सब खत्म। पहली एंट्री क्या करा आपने, मैं बायर की बुक में कर रहा हूं, तो बायर क्या करेगा, उसके सारे बिजनेस को खरीदेगा, तो बिजनेस अकाउंट डेबिट, और भैया खरीदने का मतलब पैसा देता तो टू बैंक कर देता ना, अभी पैसा नहीं देंगे, पहले तय तो कर लें। तो ये एंट्री किससे हुआ है बेसिकली देखा जाए तो किस अमाउंट से हुआ है ये एंट्री, तो ये एंट्री होगा, यही होगा, क्योंकि भाई तेरे को कितने पैसे देने वही तो पीसी होता है। समझ में आया ये एंट्री। अब क्या करेंगे भाई, अब तेरे को लाइबिलिटी बना लिया, अब तेरे सारे एसेट्स को ले लेते हैं और तेरी सारी लाइबिलिटी को ले लेते हैं, क्योंकि ये एंट्री कंपनी के बाद तू बिक गया, अब, अब तेरा कुछ भी नहीं रहा, अब तेरे पास जो भी एसेट्स है वो सब मेरे। अब मेरे तभी होंगे ना जब मैं जर्नल एंट्री करूँगा। तो मैं जर्नल एंट्री करूँगा क्या, इस कंपनी के सारे एसेट्स, मैं जर्नल एंट्री करूँगा all assets account debit to all liability account और टू परचेज कंसिडरेशन पीसी।
To purchase consideration PC. Let suppose example, इसके पास एसेट 10 लाख के हैं, लाइबिलिटी 3 लाख के हैं और पीसी डिसाइड किया मैंने 5 लाख। दूसरा एग्जाम्पल ले लो सर, एसेट्स 10 लाख के हैं, लाइबिलिटी 8 लाख के हैं और पीसी सपोज करो 5 लाख। यही दो कहानी हो सकती है कि भैया तेरे एसेट्स, तो अगर मैं यहाँ पे दोनों चीजें करके दिखाऊँगा, मैं करके मिटा दूँगा। चलो, अगर एसेट्स इसके 10 लाख के हैं और लाइबिलिटी इसके कितने के हैं, 3 लाख के, और पीसी कितने के हैं, तो भाई साहब मैच तो होगा नहीं, मैच तो हुआ ही नहीं ना। तो ऐसे सिचुएशन में देखोगे डिफरेंस कहां निकलता है। अगर डिफरेंस निकल रहा हो कहां, क्रेडिट में, तो इसका मतलब है कि भाई तेरे एसेट्स थे 10 लाख के, लाइबिलिटी थे 3 लाख के, 7 लाख तो फिर भी कमा लूँगा और तेरे को 5 ही दे रहा हूं, तो 2 का तो मेरा फायदा हो गया। तो 2 का फायदा होगा तो मैं भेज दूँगा कैपिटल। ये एंट्री जाना पहचाना है, 12वीं क्लास में सिखा दिया जाता है आपको ये। अगर आपने सही से पढ़ाई करी है 12वीं क्लास में तो अदर देन कैश में ये आता है, लेकिन वहाँ पे बस एक यही एंट्री आता है और इसके आगे की कहानी नहीं बताया जाता कि इसके आगे होगा क्या। बस उसके बिजनेस को खरीद के बोलता है अब बस चुपचाप इतनी एंट्री करके आनी है आपको। अब आगे बताया जाता है भैया बिजनेस को खरीद लिया था 12वीं क्लास में, उसके आगे की कहानी अब समझाई जाती है आपको। दूसरा एस्पेक्ट क्या लिखा मैंने सर, दूसरा एस्पेक्ट ये हो सकता था कि आपका एसेट्स 10 लाख था और लाइबिलिटी मैंने कर दिया 8 लाख और पीसी है आपका 5 लाख, तो ऐसे सिचुएशन में डिफरेंस कहां निकल रहा है, डेबिट में। अगर इनकेस डेबिट में निकल जाए डिफरेंस तो उसको मैच करते हैं गुडविल, समझे? यानी सर पहली एंट्री उसके लिक्विडेटर को कितना पैसा देना है, दूसरी एंट्री उसके सारे एसेट्स को और लाइबिलिटी को एंट्री कर लो। सारे एसेट्स का मतलब है फिक्टिशियस एसेट्स को नहीं लेना, सारे एसेट्स को मतलब है क्वेश्चन में जो कहेगा, अगर ये बोलता है कि भाई मैं तेरे ये पर्टिकुलर एसेट्स ही लूँगा तो वही एसेट्स आएँगे, सारे एसेट्स का मतलब है। यानी एडजस्टमेंट में जिस जिस एसेट्स की चर्चा करी गई होगी कि ये लेने के लिए तैयार है उसी एसेट्स को लिया जाएगा। अगर एडजस्टमेंट में कुछ नहीं बोला तो मान लो कि इसके सारे एसेट्स ले लेंगे एक्सेप्ट वैल्यूलेस एसेट्स, जो कि याद होगा मैंने बताया था आपको जिस एसेट्स का कोई वैल्यू नहीं होता। लाइबिलिटी का मतलब आउटसाइडर लाइबिलिटी लेंगे सारा, जिसके अंदर share preference share, equity share और रिजर्व एंड सरप्लस को छोड़ के बाकी सारा का सारा लाइबिलिटी इसका ले लिया जाएगा। ठीक है, दो एंट्री, ये एंट्री किसका है, ये एंट्री है एसेट्स and liability taken करने का, ठीक है साहब। अगली एंट्री, अगली एंट्री ये भी इंतजार कर रहा है मेरे पैसे तो दो, इसको पैसे तो नहीं दिए। अब परचेज कंसिडरेशन डिस्चार्ज करने का हमने पहले देखा कि भैया तेरे को इक्विटी भी दे सकते हैं, प्रेफरेंस भी दे सकते हैं, डिबेंचर भी दे सकते हैं, कैश भी दे सकते हैं, बैंक भी दे सकते हैं, सब मिक्स करके भी दे सकते हैं। तो हम बोलेंगे भाई लिक्विडेटर आ जाओ, तुम्हारा हिसाब किताब बना देते हैं। लिक्विडेटर का हिसाब किताब बनाने के लिए अगली एंट्री क्या होगा sir? Liquidator account, liquidator account debit, और भैया क्या क्या दे रहे हैं वो लिख दो। मैंने इक्विटी दिया तो इक्विटी लिख दो, मैंने प्रेफरेंस शेयर दिया तो प्रेफरेंस शेयर कैपिटल लिख दो, मैंने कैश दिया तो कैश लिख दो, डिबेंचर यानी जो उसको डिस्चार्ज करने में पेमेंट कर रहे हो वो लिख दिया जाएगा यहां। सपोज करो इसका पीसी पांच लाख था, पांच में से दो लाख कैश दे दिया तो कैश में आ जाएगा दो लाख, एक लाख का प्रेफरेंस शेयर दे दिया तो एक लाख यहां आ जाएगा, बैलेंस इक्विटी शेयर कैपिटल दे दिया तो यहां पे दो लाख आ जाएगा, और ये पूरे पांच लाख मिल गए। ये एंट्री क्या कहता है? ये एंट्री कहता है सर पीसी डिस्चार्ज हो गया, बीइंग परचेज कंसिडरेशन डिस्चार्ज। तीनों समझ में आए? समझ में आई बात आपको? कोई दिक्कत? एडजस्टमेंट फिक्टिशियस एसेट में भी लेने के लिए बोल सकता है। अगर एडजस्टमेंट में बोलेगा गुनगुन तो लेना ही लेना है।
अमाउंट है या फिर कोई अमाउंट है?
ये, ये यही वाला पीसी यहां आ जाता है, अमाउंट है ये। हाँ, जैसे यहां पे अगर देखा जाए तो देखो ना पांच लाख लिया है, यहाँ पीसी में भी देखो पांच लाख एग्जाम्पल से कनेक्ट कर, मतलब हम तैयार कर लेंगे ना कि भाई तेरे लाइबिलिटी तो ले लिया और शेयर होल्डर तुझे इतना देंगे तो दोनों बराबरी कर देंगे। अभी जो ये एंट्री सीख रहे हैं ये नेचर ऑफ एब्जॉर्प्शन कह लो, नेचर ऑफ परचेज कह लो, दोनों में से कोई भी है। ये जो सीख रहे हैं हम नेचर ऑफ परचेज है। नेचर ऑफ मर्जर अलग होता है, थोड़ा अलग होता है, होता तो सबसे ही है, ठीक है। अब बात करते हैं एक्सपेंस का। लास्ट क्लास के अंदर याद होगा एक्सपेंस मैंने बोला बीच में काट दो इसको। अब इसको खर्च करने का लिक्विडेटर बेचारा, लिक्विडेटर बेचारे को पैसे देने हैं। अब ये पहले ही तय हो जाएगा कि इसके पैसे कौन देगा। अगर इसके पैसे ये देता है तो ये बोलेगा मेरे को क्या फर्क पड़ता है, तूने दिए, मेरी एंट्री खत्म।
अगर इसके पैसे कौन देता है, मतलब सेलर कंपनी लिक्विडेटर का पैसा दे दे तेरा, क्योंकि लिक्विडेटर फ्री में काम नहीं करेगा ना, पैसे तो लेगा। अगर यही कंपनी उसके पैसे दे दे तो बोले भाई तेरा काम खत्म, अब एंट्री खत्म हमारी, और कुछ भी नहीं बचा है, बायर की बुक्स ऑफ अकाउंट बंद। करना क्या था भैया, सारे उसके कितने पैसे देने हैं, सारे एसेट्स लिए और उसके पेमेंट दे दिए, और क्या करेगा बायर, और कुछ थोड़ी दे देगा उसको जाके वो। अब बोलता है कि ना ना भाई ना, इसके पैसे तुझे ही देने पड़ेंगे, ये इससे डिस्कस करता है कि इसके पैसे तेरे को ही देने पड़ेंगे, यानी बायर को देने पड़ेंगे इसके पैसे। तो इसका मतलब बहुत साफ साफ है कि बायर को एक्स्ट्रा पैसे देने पड़ रहे हैं। जितना बायर ने तो पीसी निकाला ही था भाई ये, इसके अलावा भी इसके मान लेते हैं दस हजार देने, तो इसके अलावा दस हजार दे रहे हैं। अब बायर तो मुकर सकता है ना भाई ना, मैं क्यों दूं उसको पैसे, तू दे, नहीं तो मैं तेरी कंपनी नहीं खरीद रहा, वैसे ही तेरी कंपनी घटिया कंपनी है, मैं नहीं खरीदूंगा जा। लेकिन अगर बायर को लगता है कि यार ये कंपनी खरीद लूंगा तो मेरा बड़ा फायदा है, तो वो डील बिगड़ने नहीं देगा, बोलेगा कोई बात नहीं मैं दे दूंगा इसका पैसा। और जब बायर इस स्थिति में होता है कि उसको एक्स्ट्रा पैसा दे दे, जो जो डिमांड मांग ले, तो इसका मतलब इस कंपनी की गुडविल है। तो अगर ये एक्सपेंस का पेमेंट करेगा कौन, बायर, तो उस सिचुएशन में एंट्री करेगा goodwill account debit to bank to bank. देखिए एंट्री को देखने के बाद आपको लगेगा नहीं कि एक्सपेंस पेमेंट हो रहा है ये, इसका मान लिया जाएगा उसने गुडविल के बदले पेमेंट किया है। तो यहां पे क्या है ये, ये किस चीज की एंट्री है सर, ये एंट्री है लिक्विडेटेड एक्सपेंस पेड करने का, और पेड कौन कर रहा है, बाय। अगर सेलर पेड करता तो बायर के बुक्स ऑफ अकाउंट पे कोई इफेक्ट नहीं आता, ठीक है। लेकिन समहाउ कई बार ऐसा होता है कि आपका इस एंट्री के अंदर आ रहा है कैपिटल रिजर्व, यानी आपको बोल रहे हो फायदे में खरीदा है, और एक बोल रहे हो हमारा गुडविल भी आ रहा है, तो दोनों चीजें पॉसिबल नहीं है। समझ रहे हो बात मैं क्या बोल रहा हूं? दो चीजें हो सकती है कि मान लो यहां आ गया कैपिटल रिजर्व और बायर को बोला चल ठीक है तेरे खर्चे मैं दे दूंगा, तो यहां आप बोल रहे हो मैंने कमा लिए तेरे से पैसे, तेरे को सस्ते में खरीद लिया, और यहां बोल रहे तेरे को महंगा में खरीद लिया, ऐसे थोड़ी होगा। एक ही बार आदमी को बोल रहे देख तेरे को सस्ता में खरीदा, अभी रुक तेरे को महंगे में खरीदा, ऐसा नहीं हो सकता ना। होगा ऐसा बताओ? नहीं होगा। तो उस सिचुएशन में क्या होगा, अगर आपका इस एंट्री के अंदर कैपिटल रिजर्व आता है तो यहां गुडविल की जगह पे आपको कैपिटल रिजर्व को डेबिट करना पड़ेगा।
या एक और एंट्री करना पड़ेगा गुडविल को राइट ऑफ करने का, एक और एंट्री करना पड़ेगा गुडविल को राइट ऑफ करने का, दैट इज आपका कैपिटल रिजर्व टू गुडविल। समझिए बातों को। अगर पहले से यहाँ गुडविल आ रहा था तब तो बोलेंगे भाई यार तेरे को यहाँ भी 3 लाख एक्स्ट्रा दिया और वहाँ भी तेरे को 10,000 एक्स्ट्रा, दो दो गुडविल, यानी मेरी गुडविल हो जाएगी 3,10,000। लेकिन यहाँ सस्ते में और यहाँ महँगा तो पॉसिबल नहीं है, तो यहाँ गुडविल टू बैंक कर दो, लेकिन इस गुडविल को आपको राइट ऑफ भी करना पड़ेगा और जो पैसा एक्स्ट्रा आपने इससे लिया है कैपिटल रिजर्व टू गुडविल के नाम से। समझे बात? यही 10,000 10,000 मैं ले लेता हूँ जितने का उसका था खर्चा। हाँ, कैपिटल रिजर्व टू बैंक भी हो जाता है कई बार, सीधी एंट्री गुडविल से गुडविल कैंसिल आउट। समझ रहे हो? पहली एंट्री क्या था भाई, तेरे को पैसे देने हैं। दूसरी एंट्री तेरे एसेट्स और लाइबिलिटी ले लिया। तीसरा आजा तेरे को इतने इतने पैसे दे दिए। चौथा अब तेरे पर्सनल पैसे मैं अगर दूँगा तो एंट्री करेगा, अगर इससे लेगा तो कोई काम नहीं, ये दोनों एंट्री नहीं होगा। बढ़े आगे, चलो यहीं पे करने की कोशिश करते हैं। सर ये एंट्री कब होगा बताओ, ये एंट्री कब होगा? In case capital reserve generate, यानी अगर कैपिटल रिजर्व जनरेट हुआ हो तो। अब भाई कहानी में क्या होता है, कंपनी कोई भी हो सकती है। अब मान लो इसने बोला मैं स्कूल खोलूँगा, बच्चों को पढ़ाऊँगा, मैं कंपनी बना रहा हूँ, स्कूल खोलेंगे, बच्चों को पढ़ाएँगे, बड़ी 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 बातें करी और इसका बहुत अच्छा कनेक्शन है। अब नेताओं से बड़ा अच्छा कनेक्शन है, नेताओं से बोला मैं स्कूल खोल रहा हूँ, नेता ने बोला बड़ी अच्छे काम है, इसको बहुत सारा पैसा दिया एज अ हेल्प, और कल के दिन ये बेच दे कंपनी, तो फिर गवर्नमेंट बोलेगी ना भाई मैंने तेरे को पैसा दिया है तो तेरे को पैसा दिया है, तो उस सिचुएशन के हिसाब से देखा जाए तो भाई तूने कंपनी बेच दिया, मैं इसको तो नहीं जानता, सारे रूल एंड रेगुलेशन मैंने तेरा चेक किया था, तो ऐसा नहीं हो सकता कि तू कंपनी अब बेचेगा, तो ये रिस्ट्रिक्शन लगा देगा। या तो तू अपनी कंपनी बेच, मुझे कोई एतराज नहीं है, हमारा एक सपना था कि 1000 बच्चों को पढ़ाना है और उसके लिए तुझे 10 लाख रुपए दिए थे, तो यही सपना ये पूरा करेगा अब मेरा।
यानी जब कंपनी बिक रही है तो उस सिचुएशन में इसको फुलफिल करना था गवर्नमेंट की पॉलिसी को, और ये नहीं कर पाया तो जब ये कंपनी बिकेगी तो ये रिस्पॉन्सिबिलिटी ले लेगा कि ठीक है भाई मैं पूरा करूँगा। मैंने स्कूल का एग्जांपल लिया है, गवर्नमेंट सब्सिडरी पता है किस केस में देती है? एक्सपोर्ट के केस में देती है। क्या आप इस कंट्री में एक्सपोर्ट करिए, आपको टैक्स फ्री, ये फ्री, इतना पैसा हम देंगे, तो उसको बोला जाता है स्टैच्यूटरी रिजर्व या एक्सपोर्ट रिजर्व कह लो, या amalgamation एडजस्टमेंट रिजर्व बन जाता है। यानी इस कंपनी के बैलेंस शीट देखोगे ना, सेलर कंपनी के बैलेंस शीट के लाइबिलिटी साइड में एक आ रहा होगा एक्सपोर्ट रिजर्व, मान लेते हैं दस लाख रुपए आ रहा होगा। जैसे देखते हैं अगले क्वेश्चन में है कि नहीं है, नहीं तो यही दिखा देते हैं, है कोई, ये देखो मिल गया एक्सपोर्ट प्रॉफिट रिजर्व। तो भैया ये किस लिए दिया है तेरे को? तू एक्सपोर्ट कर, लेकिन तूने कंपनी बेच दिया, तो मैंने तुझे बेनिफिट दिया था और मुझे लगा था तू एक्सपोर्ट करेगा तो इंडिया में डॉलर आएगा, लेकिन वो तो मेरा कंप्लीट नहीं हो रहा, तो अब जिम्मेदारी उस कंपनी की बन जाएगी सारे पैसे को एक्सपोर्ट में लगाना जो कंपनी खरीद रहा है। तो ऐसे सिचुएशन में सारा रिजर्व हम नहीं लेते हैं, एक ऐसा यही रिजर्व बन गया जो कि बायर कंपनी को अपने साथ लेके चलना पड़ेगा। क्यों लेके चलना पड़ेगा? क्योंकि ये रिजर्व बायर सेलर कंपनी का है ही नहीं, सेलर कंपनी के बुक्स ऑफ अकाउंट में तो है, लेकिन इसका पर्पस ही अलग है। तो अब इस एक्सपोर्ट रिजर्व को सेम बायर कंपनी को लेना पड़ेगा। तो हमें एक एडजस्टमेंट एंट्री मारनी पड़ती है यहाँ पे। सर क्या एडजस्टमेंट मारनी पड़ती है अगर ऐसा कोई एक्सपोर्ट रिजर्व आ जाए तो? Amalgamation adjustment account debit, amalgamation adjustment account debit to export reserve, और या फिर स्टैच्यूटरी रिजर्व होता है, या फिर क्या होगा स्टैच्यूटरी रिजर्व। ये कौन एंट्री कर रहा है? बायर कर रहा है। बायर एक एसेट्स के साइड ले जाएगा ये, और एक लाइबिलिटी के साइड ये रख लेगा। एसेट्स कहां ले जाएगा? नॉन करंट एसेट्स में, क्योंकि भैया मैं उसका पैसा ले रहा हूं गवर्नमेंट का, तो मेरे लिए लाइबिलिटी है। तो भैया पैसा लिया है ना, तो पैसा लिया है तो कैश में नहीं होगा, वो एक एसेट साइड में आ जाएगा। जब मैं बुक्स ऑफ अकाउंट के ना पूरी बैलेंस शीट भी बनाएंगे तब देखेंगे, पहले एंट्री समझते जाइए, समझ में आ रहा है? अब कई बार ये दोनों कंपनी एक दो, दूसरे कंपनी को कोई खरीदता है ना, तो कब खरीदता है? जब सेम लाइनअप में कंपनी हो।
तभी खरीदा जाता है जनरली। अब ऐसा कभी भी नहीं होता जनरली कि आप कर रहे हो, मान रहे थे कपड़े का काम और आप मोटर बनाने की कंपनी का, मोटर कार बनाने की कंपनी खरीद रहे हो, इसका तो कहीं कनेक्शन ही नहीं है। कपड़े बनाने का काम कर रहे हो, कार की कंपनी खरीद रहे हो, तो आप बिजनेस ही दूसरे में जा रहे हो, इसमें आपको कोई एडवांटेज नहीं मिलेगा। हाँ, लेकिन ये हो सकता है कि आप मोटर कार कंपनी बनाते हो, आपकी कंपनी में स्टील लगता है तो स्टील बनाने की एक कंपनी खरीद लिया जाए, जैसे टाटा ने किया था। टाटा ने सबसे बड़ी कंपनी कोरस को खरीद लिया था इंडिया, इंग्लैंड से। ये 2000 के अंदर खरीदा था इन्होंने कि टाटा का काम था स्टील बनाना, मोटर कार बनाना, वहाँ स्टील का कंजम्पशन था। उसने सोचा यार एक ऐसी कंपनी खरीद लेते हैं जो स्टील बनाएगी, तो जो मैं उस कंपनी से स्टील खरीदता हूँ अपने मोटर कार बनाने की, अब मेरी ही कंपनी बना रही होगी तो सस्ता पड़ेगा। तो कई बार ऐसा होता है ये दोनों आपस में सेम गुड्स को ट्रेड करते हैं, ये इसको बेचता है, ये इसको बेचता है, यानी कॉमन डेट हो जाता है। आपने सेमेस्टर वन में एक पॉइंट पढ़ा था कॉमन डेट का, तो यहाँ पे भी कॉमन डेट हो जाता है। और कॉमन डेट होने की वजह से इनके स्टॉक जो होते हैं ना, उसके अंदर प्रॉफिट का हिस्सा जुड़ जाता है आपस में ही। जब मैंने इस कंपनी को सामान बेचा तो इसका क्लोजिंग स्टॉक होगा, और अगर या इसने इस कंपनी को सामान बेचा तो इसका क्लोजिंग स्टॉक होगा, और इसने इस कंपनी को सामान बेचा होगा एमआरपी पे, और इसने इस कंपनी को सामान बेचा होगा एमआरपी पे। यानी जब ये कंपनी आपस में मर्ज हो जाएगी तो इसका क्लोजिंग स्टॉक को कॉस्ट पे रिकॉर्ड करना चाहिए, और इसके खुद के क्लोजिंग स्टॉक को भी इसको कॉस्ट पे, इसके सेलिंग प्राइस क्रेडिटर में इंक्लूड होगा। तो एक हो जाता है हमारा स्टॉक एडजस्टमेंट। तो अभी उस एडजस्टमेंट की बात नहीं करूँगा, मैं बता रहा हूँ कि amalgamation में क्या-क्या समस्याएँ आती हैं जो करेंगे। एक तो ये हो जाता है हमारा पॉइंट कॉमन। दूसरा ये हो सकता है कि हम ये कंपनी इस कंपनी के डिबेंचर को खरीद ले और बाद में इस कंपनी ने इसी को खरीद लिया, तो भाई अपने डिबेंचर को खुद कैसे खरीद सकते हैं, उसको कैंसिल आउट करना पड़ेगा हमें। बेसिकली पहले ये देखो बायर की कंपनी की एंट्री, इससे पहले ये एंट्री देखते हैं, इसके ऊपर एक छोटा सा सवाल लेते हैं फिर करेंगे, ठीक है ना। एडवांस वाली एंट्री अभी है हमारे पास टाइम तो हम करेंगे। पहली एंट्री क्या बोलता है सर, सामने वाले के बिजनेस को खरीदो, business purchase account debit to liquidation. कोई करना चाहता है seller company account debit to liquidation, vendor company account debit to liquidation कर सकता है। तो सिंपल पहले लेकिन बिजनेस परचेज करना है, business purchase account debit to liquidation किस अमाउंट से एंट्री किया जाएगा सर, ये परचेज कंसिडरेशन जो निकालना सीखा था वो अमाउंट लिखेंगे। सामने वाली कंपनी के सारे एसेट्स ले लो और सारे लाइबिलिटी ले लो और परचेज कंसिडरेशन भी लिख दो। अब डिपेंड करता है गुडविल निकले या फिर कैपिटल रिजर्व। अगर एक्सपेंस पेमेंट करने की जिम्मेदारी बायर कंपनी ले ले तो एक और एंट्री करना पड़ेगा गुडविल के नाम से, और गुडविल टू बैंक, या फिर उस एंट्री को खत्म करने के लिए अगर कैपिटल रिजर्व निकला है तो एक राइट ऑफ की एंट्री कर देंगे। अगर सामने वाली कंपनी को खरीदा जा रहा है और उस कंपनी को पहले से कोई ना कोई ग्रांट, कोई सब्सिडरी, कुछ ऐसा मिला हुआ है जिसके लिए वो बना कर रख रहा है, तो वो सब्सिडरी भी हमें लेना पड़ेगा, जिसकी एंट्री करेंगे amalgamation adjustment account debit to, जिस नाम से वहाँ पे पड़ा हुआ है उसी नाम से लेके चले। समझ में आई बात आप? ठीक है।